आज के इस वीडियो में हम Microsoft Excel का बाय रो ये फंक्शन कवर करेंगे। वैसा ये जो फंक्शन है माइक्रोसॉफ्ट 365 ये वर्जन में अवेलेबल है। तो यहाँ पर मेरे पास एक डेटा सेट है और ये तीन महीने का जो है सेल्स रिपोर्ट है और यहाँ पर ये कॉलम में मुझे जो है जो जो ये यहाँ पर सेल्समैन है, ये तीन महीने में की जो हाईएस्ट वैल्यू है उसको यहाँ पर जो है मुझे ये कॉलम में उसको एज ए रिजल्ट चाहिए। तो जनरली हम क्या करेंगे कि हम जो है मैक्स ये फार्मूला यूज करेंगे और उसके बाद उसको नीचे तक ड्रैग करेंगे। लेकिन आज मैं आपको बाय कॉलम ये सॉरी बाय रोज ये फंक्शन से जो है यही काम जो है बहुत कम टाइम में आपको यहाँ पर करवा के दिखाऊंगा। तो अभी हम यहाँ पर क्या करेंगे कि सबसे पहले तो हम ये कॉलम सॉरी ये फंक्शन को अप्लाई करेंगे बाय रो। उसके बाद एरे, एरे में हम पूरा जो डेटा सेट है हमारा हेडसेट सॉरी उसका हेडर छोड़ के इसको हम पूरा सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में कॉमा देंगे। अभी यहाँ फंक्शन, तो यहाँ पर हम हेल्पर फंक्शन लेंगे लैम्बडा। उसके बाद ये पैरामीटर और कैलकुलेशन का नाम मांग रहा है, तो यहाँ पर हम जो दे है जो नाम हम देंगे वो मतलब ये एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, हाईएस्ट ये इसको नाम दे देते हैं हाईएस्ट। उसके बाद ये मांग रहा है पैरामीटर और कैलकुलेशन, तो अभी यहाँ पर हमको फंक्शन अप्लाई करना है। तो हम यहाँ पर फंक्शन कौन सा अप्लाई करेंगे, हमको हाईएस्ट वैल्यू जो है शॉर्ट मतलब जो एज ए रिजल्ट चाहिए, तो हम यहाँ पर मैक्स फार्मूला यूज करेंगे, राइट। हाँ, उसके बाद में अभी यहाँ पर हम जो है ये पूरे डेटा को सेट नहीं करते बैठेंगे। अभी यहाँ पर नंबर वन नंबर टू ये अलग-अलग टाइप करने की जगह पर हमने देखा होगा आपने लैम्बडा में हमने स्टार्टिंग में कैलकुलेशन का नाम दिया था, कैलकुलेशन का वही नाम हम यहाँ पर टाइप कर लेंगे। उसके बाद ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे, पहला मैक्स फंक्शन क्लोज हो गया, उसके बाद में लैम्बडा फंक्शन क्लोज हो गया और अभी बाय रो क्लोज हो गया। अभी देखिए सभी कॉलम जो है सॉरी सभी फंक्शन जो है यहाँ पर क्लोज हो चुके हैं और अभी हम यहाँ पर इंटर प्रेस करेंगे तो ये देख लीजिए हर कॉलम हर रो में की जो हाईएस्ट वैल्यू है वो एज ए रिजल्ट यहाँ पर जी कॉलम में अलग से एज ए रिजल्ट आ चुकी है। तो इस तरह से आप बाय कॉलम ये फंक्शन यूज करके आप आपका काम और ज्यादा आसान कर सकते हैं।